नमस्कार साथियों, आप सभी लोग देख रहे होंगे कि ये सभी क्लासें आपकी UPSC और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। और आप में से बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल रहता है, क्या ये वनडे एग्जाम में भी क्लासें फ़ायदा पहुंचाएंगी? तो देखिए, सीधी सी बात आप लोग याद रखिएगा, आपकी परीक्षा में अगर इतिहास से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो उन सभी परीक्षाओं के लिए ये क्लासें महत्वपूर्ण रहेंगी। और आप लोग क्या करिए कि सबसे पहले अपनी परीक्षा के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिए, उसके बाद इन क्लासों को आप लोग कवर करिए, आपकी समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आते हैं या नहीं आते हैं इन क्लासों से। और जब मैं स्टेट PCS की बात करता हूँ ना, तो उसमें आप देखिए UPSC की तरह हर राज्य में आप देखते हैं उनके यहाँ स्टेट PCS होता है, MPPSC, बिहार PCS, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, और आप देखिए कि आपका यूपी, UppCS, राजस्थान PCS, तो इन सब के लिए भी ये क्लासें महत्वपूर्ण रहेंगी और ये क्लासें आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा पहुंचाएंगी और साथ ही में आप देखेंगे आगे चलकर आपको मुख्य परीक्षा में भी फ़ायदा देंगी। और आपने देखा होगा कि हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास कवर किया हुआ है, फिर उसके बाद मध्यकालीन भारत का इतिहास कवर किया हुआ है, एक एक चैप्टर पर बड़े विस्तार से बात की हुई है। उसके बाद आधुनिक भारत का इतिहास देखा हम लोगों ने, और इसमें लास्ट क्लास में हम लोगों ने जो वामपंथी है भारत में, जो वामपंथी आंदोलन हुए हैं, उसका हमारे राष्ट्रीय आंदोलन पर क्या प्रभाव पड़ा है, उस सब पर हम लोग विस्तार से बात किए हुए थे। ठीक है, तो उस क्लास को भी देख लीजिए। और इसके लिए एक आपकी सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, तो इसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो सभी क्लासें आपको क्रम से यही मिल जाएंगी, वो चाहे इतिहास की हो, भूगोल की हो, संविधान की हो, अर्थव्यवस्था की हो या साइंस की हो। ठीक है, पूरा प्रीलिम्स का सिलेबस कवर हो जाएगा। आज हमें क्या बात करनी है, जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ उसकी राजनीति देखनी है और उसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ा उस पर भी बात करनी है। और पिछली क्लासों में हम लोगों ने प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था उस पर उस पर भी बात की हुई थी। ठीक है, तो सबसे पहले आज की इस क्लास का एक ओवरव्यू आप लोगों को दे देता हूं। इसमें हम लोग विश्व युद्ध के बारे में जानेंगे, एक सामान्य जानकारी। एक आपका august offer हुआ था, 1940 की घटना है, उसे भी हम लोग देखेंगे इसी क्लास में। भारत छोड़ो आंदोलन पर भी बात करेंगे, व्यक्तिगत सत्याग्रह 1940 में जो होता है उस पर भी हम लोग बात करेंगे, एक ओवरव्यू इसका लेंगे। और आप देखेंगे हम लोग आंदोलन के बारे में जो पॉजिटिव पॉइंट रहे, नेगेटिव पॉइंट रहे, उन्हें भी देखेंगे। एक आप देखते हैं कि क्रिप्स योजना आई थी 1942 में, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। एक राजा जी राजाजी फॉर्मूला आया था, उसे भी देखेंगे। वेवेल योजना आई थी 1945 में, इन्हें भी हम लोग जानेंगे। इतने सारे टॉपिक हमारे सामने आज देखना है हमें।
तो आप देखेंगे कि सविनय अवज्ञा आंदोलन राष्ट्रीय आंदोलन के इतिहास में आम जनता की भागीदारी के दृष्टि से बेमिसाल था, क्योंकि आप देखें कि सविनय अवज्ञा तक आते आते पूरा देश, हर आप देखिए समुदाय के लोग, धर्म के लोग, जातियों के लोग, चाहे वो स्त्री हो पुरुष हो, सभी आप देखें इन राष्ट्रीय आंदोलन में जुड़ चुके थे और देशव्यापी एक तरह से आप कह सकते हैं ये आंदोलन हो चुका था। लेकिन इसके वापस लिए जाने के बाद राष्ट्रवादी खेमे में भावी रणनीति पर बड़ी लंबी चौड़ी और गंभीर बहस शुरू हो गई। असहयोग आंदोलन में आपने देखा होगा जब उसे वापस लिया गया तो बहुत सारे लोग गांधी जी से नाराज हो गए। बहस का मुद्दा यह था कि राष्ट्रीय आंदोलन तत्काल कौन सी राय पकड़े और किस तरह संचालित किया जाए। गांधी जी ने रचनात्मक कार्यों की ओर ध्यान लगाने की बात कही तो कांग्रेस का दूसरा खेमा एक बार फिर संवैधानिक तौर तरीकों से संघर्ष छेड़ने की बात करने लगा। और इस समय कांग्रेस में एक तीसरी विचारधारा भी उभर आई थी। वह यह वह दौर था जब समाजवादी विचारों से प्रेरित पंडित जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस में वामपंथी लहर का नेतृत्व कर रहे थे। और आप देखिए वामपंथियों ने भी काफी पेट जमा ली थी। आप देखिए इस आंदोलन में उन्होंने 1936 में लखनऊ और फैजपुर कांग्रेस अधिवेशनों में अपने अध्यक्षीय भाषणों के माध्यम से नई वामपंथी रणनीति का प्रारूप प्रस्तुत किया। और ये वामपंथी क्या थे थी आप देखिए आम लोगों की बात करते थे, जिन पर अभी तक कांग्रेस की नजर नहीं पड़ी थी उन पर भी आप देखिए इनकी नजर पड़ रही थी। जैसे गरीब आप देख लीजिए, मजदूर देख लीजिए, श्रमिक, किसान, आप समझ रहे हैं। नेहरू का मानना था कि अयोध्या आंदोलन को वापस लेना, संसद में भागीदारी और रचनात्मक कार्य शुरू करना एक तरह से नैतिक पराजय है और यह अपने आदर्शों से पथ विमुख होना और क्रांतिकारी राय छोड़कर सुधारवादी राय पकड़ने जैसा है। नेहरू ने गांधी की संघर्ष की मौलिक रणनीति का भी विरोध किया और उस रणनीति का जिसे हम समझौता, संघर्ष समझौता, संघर्ष की रणनीति कह सकते हैं कि रुको फिर चलो फिर रुको, समझ रहे हैं आप लोग। यानी औपनिवेशिक सत्ता के खिलाफ संविधानितर तरीकों से जबरदस्त संघर्ष और फिर अचानक आंदोलन को वापस लेना, सरकार के सुधारवादी कदमों से समझौता कर लेना और फिर मौका पड़ने पर संघर्ष छेड़ देना, एक गांधी जी की रणनीति थी। और इसी तरह नेहरू का वामपंथियों और संसद में हिस्सेदारी की वकालत करने वालों से भी मतभेद था। परिस्थितियों परिस्थितियाँ ऐसी बन रही थी और जिसमें कांग्रेस के एक और विभाजन की संभावना साफ नजर आने लगी थी और ब्रिटिश अधिकारियों के मन ही मन खुश हो रहे थे, आज नहीं तो कल कांग्रेस में विभाजन हो, हो तो होगा ही। और लेकिन एक बार फिर गांधी जी ने कांग्रेस को टूटने से बचा लिया। और आप देखिए अंग्रेज तो चाहते ही थे, फूट डालो राज करो की नीति अपना रहे थे कि टूट हो कांग्रेस में।
और उन्होंने, आप देखेंगे, उन्होंने संसद में भागीदारी के पक्ष पक्षधर खेमे को विधानमंडल में प्रवेश की अनुमति दे दी गांधी ने। और साथ ही साथ गांधी जी ने नेहरू और वामपंथियों को भी यह बताया कि सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस लेना समय का तकाजा था, परिस्थिति थी। तत्कालीन राजनीतिक परिस्थितियों में एक ही सही कदम सही कदम, लेकिन इसका लेकिन इसका आप देखेंगे कि इसका मतलब साम्राज्यवाद से समझौता या राजनीतिक अवसरवादी ताकतों के सामने समर्पण नहीं है। और इधर ब्रिटिश सरकार 1932 से 33 के बीच दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को दबाने में सफल हो गई थी और पर उसे उसे मालूम था कि उसकी दमन की नीति बहुत दिनों तक कामयाब नहीं हो सकती है। आने वाले दिनों में फिर आंदोलन भड़क सकता है और उसे दमन के बल पर दबाया नहीं जा सकता है। और राष्ट्रीय आंदोलन को स्थायी रूप से कमजोर करने का मार्ग ढूँढने लगी कौन? अंग्रेजी सरकारें। और ब्रिटिश सरकार ने कांग्रेस को कमजोर करने की रणनीति को अमली जामा पहनाने के लिए अगस्त 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पारित किया और इस अधिनियम द्वारा संवैधानिक सुधारों का जाल फेंककर कांग्रेस के एक हिस्से को उपनिवेशिक शासन का हिस्सा बनाने का प्रयास किया। और अधिनियम 1935 का विरोध सभी भारतीयों ने किया और कांग्रेस ने इसे पूरी तरह नामंजूर कर दिया। उन्हें लगता था किसे, ब्रिटिश सरकार को, कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 लाएँगे तो क्या होगा कि इसके पक्ष में कुछ लोग खड़े हो जाएँगे और कांग्रेस कमजोर पड़ जाएगा, राष्ट्रीय आंदोलन कमजोर पड़ जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कांग्रेस ने इसके बदले आजाद भारत के लिए संविधान बनाने की मांग की और कांग्रेस की मांग थी कि एक संविधान सभा का गठन किया जाए और जिसके सदस्यों का निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर हो। और 1935 का अधिनियम लागू कर दिया गया था और 1937 के आरंभ में चुनाव कराने की घोषणा भी कर दी गई थी, इलेक्शन करवाने की घोषणा कर दी गई। अब कांग्रेस का मुख्य मुद्दा था सत्ता में साझेदारी का और इस मुद्दे पर कांग्रेस दो खेमों में बट गई थी। लेकिन अंततः 1936 के प्रारंभ में लखनऊ में और आखिरी महीने में फैजपुर में कांग्रेस अधिवेशन के दौरान चुनाव में भाग लेने का निर्णय किया गया और फरवरी 1937 में चुनाव संपन्न हुए तो कांग्रेस को चुनाव में शानदार सफलता मिलती है, जीत मिलती है। कांग्रेस को 716 सीटों पर सफलता मिलती है। बंगाल, असम, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, पंजाब, सिंध को छोड़कर शेष सभी प्रांतों में इसे स्पष्ट बहुमत प्राप्त होता है और अंततः छह प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनती है। और कांग्रेसी मंत्रिमंडल ने अपने कार्यों से जनता में काफी लोकप्रियता हासिल की और सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हो आरंभ हो हो गया। और आप देखें ब्रिटिश सरकार ने भारतीयों से बिना पूछे इस युद्ध में भारतीयों को झोंक दिया, यानी कि शामिल कर दिया। और जब कांग्रेस ने सरकार से कहा तो वह अपने युद्ध के उद्देश्य की स्पष्ट रूप से घोषणा करे, तो ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने युद्ध का उद्देश्य आत्म परीक्षण बताया। और जबकि एक अन्य मंत्री ने कहा कि हमारा उद्देश्य हमारा उद्देश्य युद्ध जीतना है। वायसराय ने भारत रक्षा नियमों के अधीन विशेष अधिकार प्राप्त कर लिया है और फिर ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल द्वारा यह घोषणा कर दी गई कि अटलांटिक चार्टर भारत पर लागू नहीं होता है। वह प्रधानमंत्री इसलिए नहीं बने कि अंग्रेजी साम्राज्य को समाप्त कर दिया जाए और सरकार की इन घोषणाओं से असंतुष्ट होकर अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दे दिया। कहने का सीधा सा मतलब आप लोग समझिए। एक बात और आप लोग समझ लीजिए, अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT बुक जरूर पढ़ें और जितने बार हो सकता है पढ़ें, एक आपका बेस मजबूत होगा। अब आप देखिए कि कोई युद्ध चल रहा है, उसमें आपसे सलाह ना ली जाए, आपकी सहमति ना ली जाए और आपको भी उस युद्ध में शामिल कर लिया जाए, आपका कोई लेना देना ही ना हो उस उस युद्ध से, तो आप में गुस्सा होना, असंतोष उपजना स्वाभाविक सी बात है। यही कांग्रेस के साथ भी हुआ। उन्नीस सौ उनतालीस में जब द्वितीय विश्व युद्ध शुरू होता है तो इसमें आप देखिए भारतीयों को भी शामिल कर लिया जाता है और आगे चल के अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल से अपना त्यागपत्र दे देती है। वायसराय ने द्वितीय विश्व युद्ध से उत्पन्न राजनीतिक संकटों संकटों से निपटने के लिए अगस्त 1940 में सुप्रसिद्ध भारत अगस्त प्रस्ताव प्रस्तुत किया और जिसमें वायसराय की कार्यकारिणी, जिसमें उस समय तक एक भी भारतीय जनता का प्रतिनिधित्व नहीं था, को प्रसारित करने का सुझाव दिया ताकि युद्ध मंत्रणा परिषद बना दी जाए और सीधे अर्थों में इसका तात्पर्य भारतीयों को युद्ध के कार्यों में लगाना था और यानी कि भारतीयों को भी शामिल कर लिया जाए। कांग्रेस को पांच प्रांतों, इसमें मद्रास संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत, बिहार, उड़ीसा में पूर्ण बहुमत मिला था। ये आपका प्रीलिम्स में कई बार पूछ लेता है और निबंध लिख रहे होते हैं, आंसर लिख रहे होते हैं, तो उस समय भी आप लोग इसे देख सकते हैं। तो जरूर इस पर आप लोग याद रखिएगा कहाँ कहाँ पूर्ण बहुमत मिला था। इसमें आपका मद्रास प्रांत भी शामिल था और आप देखेंगे कि मध्य प्रांत भी आपका शामिल था, बिहार भी शामिल था, उड़ीसा भी शामिल था। यहाँ पूर्ण बहुमत मिलता है। कांग्रेस बंबई, असम, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में सबसे बड़े दल के रूप में उभरती है और केवल बंगाल, पंजाब और सिंध में ही कांग्रेस बहुमत से वंचित रह जाती है। जुलाई 1937 में कांग्रेस ने मद्रास संयुक्त प्रांत और मध्य प्रांत, बिहार, बंबई, उड़ीसा में अपनी सरकारें गठित करी और पंजाब में मुस्लिम लीग और यूनियनिस्ट पार्टी में ने संयुक्त सरकार का गठन किया, गठबंधन सरकार का। और आप देखेंगे बंगाल में कृषक प्रजा पार्टी और मुस्लिम लीग ने संयुक्त सरकार का गठन किया। कांग्रेस शासित मंत्रिमंडलों के कार्यों की समीक्षा हेतु एक केंद्रीय नियंत्रण परिषद की स्थापना की गई। इसे संसदीय उप समिति भी कहा जाता था और इस परिषद के सदस्य सरदार पटेल, मौलाना अबुल कलाम आजाद और राजेंद्र प्रसाद थे। असम और संयुक्त प्रांत को छोड़कर कांग्रेस सरकार ने कर्जदारों को राहत दिलाने के लिए कई कठोर अधिनियम भी पारित किए। और कांग्रेस के अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस ने 1938 में राष्ट्रीय योजना समिति की नियुक्त की थी। 1938 में एक जबरदस्त मजदूर हड़ताल हुई और राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में सरकार ने एक श्रम जांच समिति नियुक्त की और समिति ने सिफारिश की कि एक मजदूर का न्यूनतम वेतन पंद्रह रुपये माहवार होना चाहिए। अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने द्वितीय विश्व युद्ध से उत्पन्न राजनीतिक संगठनों के संकटों के चलते त्यागपत्र दे दिया। कांग्रेस मंत्रियों के त्यागपत्र के बाद मुस्लिम लीग और बी आर अंबेडकर ने 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को मुक्ति दिवस के रूप में मनाया। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग अगस्त प्रस्ताव के बारे में बात कर लेते हैं। इसके बारे में एक सामान्य जानकारी तो आपके पास होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सामान्य जानकारी। august offer के नाम से भी आप लोग इसे जानते हैं। तो कांग्रेस ने हरिपुरा अधिवेशन, ये फरवरी 1938 की घटना है, में प्रस्ताव पारित करके यह कह दिया कि भारत को ऐसे साम्राज्यवादी युद्ध में शामिल नहीं किया जा सकता है जिसमें भारत की जनशक्ति और साधनों का दुरुपयोग ब्रिटिश स्वार्थों के लिए किया जाए, और यदि भारत को युद्ध में झोंकने का प्रयास किया गया तो भारत उसका तीव्र विरोध करेगा। और इसके बाद त्रिपुरी कांग्रेस अधिवेशन उन्नीस सौ उनतालीस में भी यही बात दोहराई गई। अब आप सोचिए कि हमारा किसी युद्ध से कोई लेना देना होना और हमा हमें उसमें शामिल कर लिया जाए, हमारी आर्थिक, आप देखिए हमारा ही आर्थिक हित, मतलब आप देखिए कि उसमें बर्बादी हो रही हो, लोगों की जान जा रही हो, तो ये तो कोई मतलब भी तो नहीं बनता है। कांग्रेस चाहती थी केंद्र में भारतीयों को एक एक ऐसी सरकार बने जो विरोध विधानसभा के प्रति जिम्मेदार हो। युद्ध के बाद भारत को स्वाधीनता दे, देने का वादा किया जाए, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने ऐसा कुछ नहीं किया और भारत को युद्ध में शामिल करने की घोषणा कर दी। और अंततः जब युद्ध का विरोध होने लगा तो वायसराय लॉर्ड लॉर्ड लिनलिथगो ने 19 जनवरी 1940 को घोषणा की कि युद्ध के बाद जितनी जल्दी हो सकेगा भारत को डोमिनियन स्टेटस घोषित कर दिया जाएगा। ये आप देखिए बहुत पहले हम लोग मांग रहे थे। और इसी इसी के बाद 20 से 22 मार्च 1940 को कांग्रेस का रामगढ़ अधिवेशन हुआ और जिसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आजाद ने की। और इसमें कांग्रेस ने प्रस्ताव पारित करके कहा कि भारत की जनता पूर्ण स्वाधीनता से कम कुछ भी स्वीकार नहीं कर सकती है। भारत की जनता ही अपना निजी संविधान तैयार कर सकती है और इसी अधिवेशन में इन बातों को ना मानने पर व्यक्तिगत सविनय अयोग्य करने की चेतावनी दी गई। और इधर युद्ध का विरोध तीव्र होता देख अगस्त सरकार ने 8 अगस्त 1940 को एक घोषणा की जिसे अगस्त प्रस्ताव के नाम से जानते हैं।
इसमें क्या था, क्या प्रावधान थे, इन्हें भी देख लीजिए। ब्रिटिश सरकार का उद्देश्य भारत में औपनिवेशिक स्वराज की स्थापना करना, युद्ध के समाप्त होने पर तुरंत एक संविधान निर्मात्री सभा का गठन करना जिसमें भारतीय प्रतिनिधि भी होंगे। गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी का विस्तार किया जाएगा और उसमें भारतीय प्रतिनिधियों को लिया जाएगा। और ब्रिटिश सरकार को युद्ध के मसलों पर राय देने के लिए एक युद्ध परामर्श समिति का गठन किया जाएगा और जिसमें देशी रियासतों और अन्य वर्गों के प्रतिनिधि भी इसमें शामिल होंगे। ब्रिटिश सरकार भारत की शांति और कल्याण के मद्देनजर शासन का उत्तरदायित्व किसी ऐसे दल को नहीं सौंपेगी जिसका अन्य कोई दल विरोध करे। ब्रिटिश सरकार भारतीय जनता से अनुरोध करती है कि वह सरकार को युद्ध में पूर्ण रूपेण सहयोग करे और कॉमनवेल्थ का हिस्सा रहते हुए स्वायत्तता प्राप्त करने का प्रयत्न करे। और आप देखेंगे जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि जिस डोमिनियन स्टेटस की स्थिति पर यह प्रस्ताव आधारित है वह दरवाजे में जड़ी जंग लगी कील की तरह है। एक, एक कथन भी याद रखिएगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था अगस्त प्रस्ताव के संदर्भ में, दरवाजे में जड़ी यानी कि लगी हुई जंग लगी कील की तरह ही है। और आप देखिए कि बहुत पहले हम लोग मांग रहे थे और वो अब दिया जा रहा है, तो वैसे भी हम लोग अस्वीकार कर देंगे। आगे आप देखेंगे, इसके बाद आप देखेंगे कि ये आपकी अगस्त प्रस्ताव में जो प्रावधान थे, बातें थी, उन्हें देख लिया। अब व्यक्तिगत सत्याग्रह होता है, ये भी 1940 की ही घटना है। तो कांग्रेस ने अगस्त प्रस्ताव को तुरंत अस्वीकृत कर दिया और क्योंकि कांग्रेस की मुख्य मांग थी कि भारत का शासन तत्काल भारतीयों को सौंपा जाए और साथ ही इसमें अल्पसंख्यकों को अनावश्यक वीटो पावर दी गई थी। और दूसरी तरफ मुस्लिम लीग ने इस घोषणा को इसलिए अस्वीकार कर दिया क्योंकि इसमें पाकिस्तान का जिक्र तक जिक्र तक नहीं किया गया था। और कांग्रेस द्वारा घोषणा की अस्वीकारोक्ति के बाद गांधी जी को व्यक्तिगत सत्याग्रह का संचालन करने की जिम्मेदारी सौंपी गई और कांग्रेस कार्यकारिणी ने 11 अक्टूबर को व्यक्तिगत सत्याग्रह सत्याग्रह करने का निश्चय किया था। और आप देखेंगे व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए गांधी जी की कुछ नियम बनाए गए थे, कुछ नियम बनाए गए थे। क्या बनाए गए थे? सत्याग्रह में वही आदमी भाग ले सकता है जिसको गांधी जी इजाजत देंगे, और जिस किसी को भी सत्याग्रह के लिए चुना जाएगा वह निर्धारित समय की एक हफ्ते पहले स्थानीय अधिकारियों को सूचित करेगा उसकी सत्याग्रह यात्रा कहां से कहां तक होगी। और सत्याग्रही व्यक्ति अगर सत्याग्रह के दौरान गिरफ्तारी से बच गया तो वह निर्धारित स्थान पर पहुंचकर तिरंगा फहराएगा और नारा लगाएगा, युद्ध से हमारा कोई वास्ता नहीं। ये सभी आप देखिए किसके नियम बनाए गए थे।
और आप देखेंगे 17 अक्टूबर 1940 को व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू शुरू होता है आपका, और इस आंदोलन को दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा जाता है, तो इसे भी याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि व्यक्तिगत सत्याग्रह पवनार आश्रम महाराष्ट्र से शुरू हुआ था, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। पहले सत्याग्रही आचार्य विनोबा भावे बने थे। इसके बाद दिसंबर 1941 तक इस आंदोलन में चार चरण सामने आए थे। पहले चरण में चुने हुए व्यक्तियों ने से सत्याग्रह करने को कहा गया, जैसे विनोबा भावे, पंडित जवाहरलाल नेहरू आदि। दूसरे चरण में आप देखेंगे स्टेज में नवंबर के मध्य से जनवरी के जनवरी के प्रारंभ तक, जिसमें कांग्रेस कार्यकारिणी, अखिल भारतीय कांग्रेस समिति और केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों के सदस्यों को चुना गया। और इस आंदोलन में कार्य समिति के 11 और अखिल भारतीय समिति के एक सौ छियानवे और विधानसभाओं के 400 सदस्यों ने भाग लिया था। और आंदोलन के तीसरे चरण में लगभग 2200 लोग जेल गए थे और अंतिम चरण के लगभग तक लगभग आप देखें 20,000 सत्याग्रही जेल में बंद हो गए थे। और अंततः इसी ने भारत जोड़ो आंदोलन के लिए, भारत छोड़ो आंदोलन के लिए वातावरण तैयार किया, परिस्थितियां तैयार की। तो ये है आपका व्यक्तिगत सत्याग्रह हो गया। अब आपका भारत छोड़ो आंदोलन शुरू होता है, 1942 की बात है। और इसमें क्या होता है कि आप देखेंगे कि 9 अगस्त 1942 का दिन भारतीय इतिहास के स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जाता है और इसकी तुलना विश्व की महत्वपूर्ण घटनाओं से की जाती है। और यह भी मानव इतिहास में पीड़ित और परितंत्र जनता द्वारा स्वतंत्रता प्राप्ति की उन्हीं स्वर्णिम घटनाओं में गिना जाता है, जिनमें आप देखिए अमेरिकी क्रांति हो, फ्रांसीसी क्रांति हो, रूसी क्रांति को रखा जाता है। और अभी भी यह 9 अगस्त को हम लोग देखते हैं भारत छोड़ो आंदोलन की सालगिरह तो भी मनाते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए किया गया यह प्रयास राष्ट्रवाद की ऐसी चेतना जागृत कर गया कि उसके बाद आप देखिए अंग्रेजों को भारत छोड़ना ही पड़ा, सच में ही छोड़ना पड़ा। और वो भी समझ गए थे कि अब ज़्यादा दिन तक यहाँ ये चलने वाला नहीं है। और जिसने साम्राज्यवादी सत्ता की जड़ें हिला की हिला दी और अंततः अगले पांच वर्षों के राजनीतिक घटनाक्रम के बाद 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सत्ता का शासन समाप्त हो गया और भारत एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में जन्म हो गया इसका, भारत का। एक तरफ आप देखिए कि लेकिन बड़ा आज़ादी भी मिली तो बड़ी दुखदाई मिली, क्योंकि आप देखते हैं 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस आते आते पाकिस्तान का भी बंटवारा हो गया और आप इस आपस में हमारे यहाँ दंगे हुए, सांप्रदायिक दंगे, उसमें आप देखिए लाखों लोग मारे गए, करोड़ों लोग प्रभावित हुए उन दंगों से। 1942 के इस आंदोलन में ऐसी क्या खास विशेषता थी और जिसने जनता पर इतना व्यापक प्रभाव डाला, और क्या यह परिस्थितियों की देन मात्र थी? क्या इस पर तत्कालिक युद्ध एवं राष्ट्रीय नेतृत्व का प्रभाव था? और इस पृष्ठभूमि पर का पता लगाकर हमारे लिए यह जानना भी आवश्यक है, क्या कांग्रेस द्वारा आयोजित पूर्व के आंदोलनों ने से इसका स्वरूप भिन्न था?
और अगर स्वरूप भिन्न था तो प्रभाव और बाद की क्रियाकलापों में भी क्या अमूलचूल परिवर्तन आए? और सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न इस आंदोलन में गांधी जी की भूमिका क्या रही? क्या यह सरकार से असहयोग, उसके बाद सविनय अवज्ञा के और अब सीधे स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए बगावत नहीं थी? और इन सब के इतने सारे प्रश्नों के उत्तर ढूंढना काफी अच्छी बात है, दुरूह कार्य है, यानी कि कठिन कार्य है। साथ ही उत्तर ढूंढने के क्रम में ऊहापोह की स्थिति बनने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। और अंत अतः इस आंदोलन को कुछ बिंदुओं के आधार पर पंक्तिबद्ध किया जा सकता है। और जैसे आंदोलन की पृष्ठभूमि क्या बनी, आंदोलन के उद्देश्य क्या थे, आंदोलन का विकास किस प्रकार हुआ, स्वरूप क्या था और परिणाम के स्तर पर आंदोलन ने क्या छाप छोड़ा। और इसमें आप देखेंगे, क्या देखेंगे कि 1920 के दशक से ही कांग्रेस में साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद के देशों के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक जनमत तैयार हो, हो रहा था और इसी जनमत के प्रभाव ने नेहरू को 1927 में ब्रुसेल सम्मेलन साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद विरोधी लीग में कांग्रेस के प्रतिनिधि के तौर पर भेजा गया और तब से प्रत्येक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं में फांसीवादी साम्राज्यवादी उपनिवेशिक शक्तियों के खिलाफ कांग्रेस सहित सभी भारतीय दल सामूहिक रूप से विरोध प्रदर्शन करते आ रहे थे। और आप देखेंगे कि और ऐसी परिस्थिति में सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में ब्रिटिश साम्राज्यवादी सरकार द्वारा भारत को द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल किया जाना और सभी भारतीय दलों का, का द्वारा विरोध का कारण बना और इस विषय पर लोकतांत्रिक आधार पर प्रांतीय विधानमंडलों में चुनी गई कांग्रेस मंत्रिमंडलों के प्रतिनिधियों ने से भी कोई विचार विमर्श नहीं किया गया और उदारवादी लोकतांत्रिक मूल्यों का ढोंग ढोंग करने वाली इन पश्चिमी साम्राज्यवादी देशों का यह व्यवहार भारतीय जनमानस के आक्रोश जनमानस के आक्रोश और 1942 के आंदोलन का तत्कालिक आधार बना। और क्योंकि आप देखेंगे इसके बाद का सारा घटनाक्रम लगभग इसी प्रक्रिया से जुड़ा था। उदाहरण स्वरूप अगर आप देखें तो ज्ञात होगा कि द्वितीय विश्व युद्ध में भारत को शामिल किए जाने के प्रश्न पर, पर जहां कांग्रेसी मंत्री मंडल मंत्री मंडलों ने 22 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस को सभी प्रांतीय विधानसभाओं से इस्तीफा देकर व्यक्तिगत सत्याग्रह द्वारा नैतिक रूप से ब्रिटिश सत्ता का विरोध प्रारंभ किया, तो वहीं दूसरी तरफ गर्मपंथी दलों जैसे मुख्यतः कांग्रेस, समाजवादी दल, सुभाष चंद्र बोस की फॉरवर्ड दल ने सशक्त विरोधात्मक संघर्ष प्रारंभ करने के लिए तैयारी शुरू कर दी। और मैं पिछली बार भी बोला हूँ, कर कई बार बोल चुका हूँ कि देश की आज़ादी में सबका योगदान है, वो चाहे गर्मवादी नेता हो या आप देखिए नरमवादी नेता हो, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। परिणाम स्वरूप भारतीय दलों विशेष रूप से कांग्रेस धड़ों को मनाने और भारतीय जनता का युद्ध में समर्थन प्राप्त करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस को श्वेत पत्र जारी कर बाद में लिनलिथगो प्रस्ताव व क्रिप्स प्रस्ताव 1942 आदि माध्यम से सक्रिय प्रयास प्रारंभ किए कि भारतीयों की मदद मिल सके।
और इन प्रयासों का नकारात्मक जवाब मिला और कांग्रेस से कांग्रेस की घटकों के अलावा अन्य दल जैसे मुस्लिम लीग हो गया, उदारवादी घटक हो गए, साम्यवादी दल हो गए, हरिजन संघ, सिख, पारसी, ईसाई पार्टियां आदि ने भी ब्रिटिश सरकार के प्रस्ताव को अपने हितों के प्रतिकूल पाया और इसका पूर्ण विरोध किया। क्या किया? विरोध किया सभी ने, सभी भारतीयों ने। और कांग्रेस ब्रिटिश सरकार का युद्ध में आप देखेंगे कि नैतिक आधार पर समर्थन करना चाहती थी। बदले में गांधी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता के हितों के लिए कुछ मांगे रख रही थी और जिसमें भारत को स्वतंत्र करने की मांग, संविधान निर्माण हेतु वयस्क मताधिकार पर आधारित प्रतिनिधि चयन करने की मांग आदि शामिल थी। और जबकि दूसरे भारतीय दल अपने सांप्रदायिक, जातीय और वर्गीकरण, वर्गीय और राजनीतिक हितों की पुष्टि चाहते थे और इन विरोधी मांगों में सामंजस्य स्थापना की जगह ब्रिटिश सरकार अंतर्विरोध पैदा कर फूट डालो और नीति का सहारा ले रही थी, लेकिन नहीं ले पाई। और परिणाम स्वरूप कांग्रेस जहां राष्ट्रीय आंदोलन में वामपंथी प्रभाव के कारण आंतरिक स्तर पर जुड़ी रही थी, वहीं बाहरी सांप्रदायिक और वर्गीय समस्याओं ने आंदोलन में गतिरोध की संभावना पैदा कर दी। और ऐसी स्थिति, इस स्थिति को भांपकर कांग्रेस कार्यकारिणी ने गांधी जी के नेतृत्व में आंदोलन का निर्णय लिया और इन आंतरिक राजनीतिक राजनीतिक घटनाओं के साथ साथ संपूर्ण भारत में युद्ध के कारण उत्पन्न हुई आर्थिक सामाजिक बदहाली और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदली परिस्थितियों ने भी इस आंदोलन को गतिशीलता प्रदान की। और भारत के विभिन्न भागों, खासकर संयुक्त प्रांत हो, बिहार हो, बंगाल हो, बंगाल प्रांत के अधिकार अधिकतर लोग ब्रिटिश भारतीय सेना की तरफ से दक्षिण पूर्व पूर्वी एशियाई मोर्चों पर लड़ रहे थे। और जापान के बढ़ते दबाव के कारण यूरोपीय अफसर एक तरफ इन सैनिकों को बदहाल स्थिति में छोड़कर पीछे आ रहे थे, वहीं बर्मा से सटे बंगाल असम प्रांतों में सर्वक्षार की नीति अर्थात स्वयं ही क्षेत्र की आर्थिक संपत्ति को नष्ट करना जिससे शत्रु देश उसका उपयोग ना कर सके, द्वारा फसलों को बर्बाद कर रहे थे। वैसे आप देखिए भारत का नुकसान हो रहा था। नेपोलियन द्वारा रूस पर आक्रमण के दौरान रूसी जनता ने भी इस नीति का सहारा लिया और इन क्षेत्रों में जीवन रेखा मानी जाने वाली नाव को जब्त कर रहे थे और फांसीवादी जापान के विरुद्ध लड़ रही मित्र राष्ट्रों की सेनाओं द्वारा अपने सहयोगी भारतीय सैनिकों के साथ नस्लवादी भेदभाव किया जा रहा था। और इन अराजक पर होती परिस्थितियों ने भारतीय जनता को आक्रोशित कर दिया, यानी कि गुस्सा कर दिया। और जनता की रक्षक तथाकथित ब्रिटिश सरकार जापानी खतरों का विरोध नहीं कर पा रही थी। और इन परिस्थितियों ने व्याक, से व्याकुल गांधी जी अब राजनीतिक आंदोलन छेड़ने के लिए विवश हो गए थे और वे अंग्रेजों से भारत को स्वतंत्र करने की अपील करने लगे और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी युद्ध में भारतीय समर्थन प्राप्त करने और जापान से सुरक्षा प्राप्त करने के लिए अमेरिकी और चीनी नेताओं ने ब्रिटिश सरकार पर भारतीय जनता को स्वतंत्रता प्रदान करने का दबाव डाला और किंतु अंग्रेजों ने क्रिप्स मिशन की असफलता को के बहाने इन मुद्दों को टाल दिया। और आप देखेंगे कि अब अंग्रेज भी समझ चुके थे और दुनिया भर से प्रेशर भी आ रहा था कि अब भारत को भी आज़ाद कर दिया जाए।
ये कुछ पॉइंट हैं यहाँ, आप लोग इन्हें भी याद रखिएगा और ये प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं, वनडे एग्जाम के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति भी कहा जाता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। कांग्रेस कार्य समिति ने वर्धा की अपनी बैठक 14 जुलाई 1942 में संघर्ष के निर्णय को स्वीकृत स्वीकृति दे दी थी और जवाहरलाल नेहरू अगस्त 1942 तक संघर्ष के खिलाफ रहे और पर अंततः वे भी सहमत हो गए थे। 7 अगस्त 1942 को बंबई की ऐतिहासिक ग्वालिया टैंक मैदान में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की वार्षिक बैठाना बैठक मौलाना अबुल कलाम आजाद की अध्यक्षता में हुई और इस बैठक में वर्धा प्रस्ताव की पुष्टि की कर दी गई थी। और राष्ट्रीय आंदोलन का यह प्रथम ऐसा आंदोलन था जो पूरी तरह नेतृत्व विहीन था। और आप देखेंगे नेशनल हेराल्ड और हरिजन पूरे आंदोलन के दौरान दौरान नहीं निकले। नेशनल हेराल्ड अभी भी आप देखिए कि गांधी परिवार पर जो इसकी हेराफेरी की बात होती है, मनी लॉन्ड्रिंग की बात होती है, धांधली की बात होती है, भ्रष्टाचार, वही नेशनल हेराल्ड की बात हो रही है। आंदोलन का एक भूमिगत संगठनात्मक ढांचा तैयार किया गया जिसमें आंदोलन की बागडोर अच्युत पटवर्धन, अरुणा आसफ अली, राम मनोहर लोहिया, सुचेता कृपलानी, छोटू भाई पुरानिक, बीजू पटनायक, आरपी गोयनका, बाद में हजारीबाग जेल से निकल निकल भागने के बाद जयप्रकाश नारायण ने फरार रहते हुए संभाल ली थी। और आप देखिए 9 अगस्त 1942 को गांधी जी व अन्य कांग्रेसी नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। गांधी जी को गिरफ्तार कर सरोजिनी नायडू सहित आगा खां पैलेस में रखा गया था। और पंडित जवाहरलाल नेहरू, गोविंद बल्लभ पंत, पं, डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया, आचार्य के आचार्य कृपलानी आदि को गिरफ्तार कर अहमदनगर जेल में रखा गया। राजेंद्र प्रसाद को पटना में नजरबंद कर दिया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन के समय बंबई, अहमदाबाद, जमशेदपुर में मजदूरों की लंबी हड़तालें चली और अहमदाबाद की कपड़ा मिलों में तीन महीने लगातार चली हड़ताल को एक राष्ट्रवादी इतिहासकार ने भारत का स्टालिन ग्राद कहा था। और आप देखिए हर कोई इसका विरोध कर रहा था। अब आप देखिए कि इसमें नेताओं को गिरफ्तार भी कर लिया जाता था, तो स्वयं ही नेतृत्व कर रहे थे लोग इसका, इस आंदोलन का। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उषा मेहता ने बंबई और नासिक से कांग्रेस के गुप्त रेडियो का संचालन किया और गांधी जी की गिरफ्तारी के विरोध में वायसराय की कार्य परिषद के तीन सदस्य, इसमें आप देखेंगे एम एस एन ई और एन आर सरकार और एच पी मोदी ने त्यागपत्र दे दिया था, अपना इस्तीफा दे दिया था, कहने का मतलब है। और आप देखेंगे कि विंस्टन चर्चिल ने कहा, जब दुनिया में हम हर कहीं जीत रहे हैं तो ऐसे वक्त में हम एक कमबख्त बुढ़े गांधी जी के सामने कैसे झुक सकते हैं, जो हमेशा हमारा दुश्मन रहा है। और यही घमंड उनका आगे जाकर टूटता रहा। आप देखिए अगर झुकते रहते तो अच्छी बात रहती है।
भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान न्यायदान मंडल या जन आंदोलन अदालतें शुरू की गईं और गांधी विवाहों का गांधी विवाहों का आयोजन हुआ। और अब भारत छोड़ो आंदोलन की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी, देश के कुछ हिस्सों में समानांतर सरकारों की स्थापना स्थापना हुई। ऐसी पहली सरकार बलिया में गांधीवादी चित्तू पांडे के नेतृत्व में बनी थी। ये भी आप लोग याद रखिए, गांधी बलिया में, ठीक है, उत्तर प्रदेश बलिया। बंगाल के मिदनापुर जिले के तामलुक में जातीय सरकार, राष्ट्रीय सरकार स्थापित हुई। सतारा महाराष्ट्र में इस समय की सर्वाधिक दीर्घजीवी समानांतर सरकार की स्थापना हुई, जिसके प्रमुख नेता वाई पी चौहान और नाना पाटिल थे। भारत छोड़ो आंदोलन में मुसलमानों का योगदान संदेहास्पद था, फिर भी मुस्लिम लीग के कुछ सदस्यों ने भूमिगत नेताओं को अपने घरों में पनाह दी थी। साम्यवादियों ने भारत छोड़ो आंदोलन का इसलिए विरोध किया क्योंकि वे महायुद्ध के में ब्रिटेन के साथ और साम्राज्यवादी ताकतों के विरोध थे। और आप देखें, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जबकि गांधी जी जेल में थे, उनकी पत्नी कस्तूरबा गांधी और निजी सचिव महादेव देसाई का देहांत हो गया था। तो आप समझ सकते हैं कि वो जेल में है, उनके निजी सचिव और उनकी पत्नी का डेथ हो जाता है। तो जो हम लोग आज़ादी देख रहे हैं ना, बहुत लोगों ने अपने परिवार को खोया, अपने आप को खोया, तरह तरह की यातनाएं से झेलनी पड़ी। तो इसकी कद्र करनी चाहिए हमें। 23 मार्च 1943 को मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान दिवस मनाने का आह्वान किया और उदारवादी नेता तेज बहादुर सप्रू ने भारत छोड़ो आंदोलन को अकल्पित और असामाजिक माना था। और आप देखें, बी आर अंबेडकर ने आंदोलन के बारे में कहा कि कानून और व्यवस्था को कमजोर करना पागलपन है, जबकि दुश्मन हमारी सीमा पर है। गांधी जी ने कांग्रेस को अपने प्रस्ताव को स्वीकार न किए जाने की स्थिति में चुनौती देते हुए कहा था, मैं देश की बालू से से ही कांग्रेस से भी बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूंगा। ये वर्धा 1942 में गांधी जी गुस्से में थे इस समय, ठीक है। तो ये छोटे-छोटे कथन हैं, ये कई बार पूछ लेते हैं और पूछ लेता है कि ये किसने कहा था, किसका कथन है, तो ये भी आप लोग। भारत छोड़ो का प्रस्ताव नेहरू जी ने पेश किया था और सरकार सरकार ने कांग्रेस के सभी नेताओं को गिरफ्तार करने के लिए ऑपरेशन जीरो आवर चलाया था, ये भी याद रखिएगा। और 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन की जांच के लिए सरकार ने टी वेंकटेन के नेतृत्व में एक जांच कमीशन नियुक्त किया था, तो ये भी याद रखिएगा। अब बात करते हैं हम लोग कि आंदोलन का स्वरूप किस तरह का रहा, नेचर कैसे कैसा रहा इसका। तो आप देखेंगे द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारत पर जापानी आक्रमण की बढ़ रही संभावनाओं से उपजी परिस्थितियों में कांग्रेस समिति पर अहिंसात्मक सत्याग्रह आंदोलन आरंभ करने के लिए दबाव पड़ा और अब सवाल उठता कि यह विद्रोह था या फिर असंगठित आंदोलन था।
कांग्रेस द्वारा आंदोलन के तय उद्देश्यों से कहीं भी विद्रोह की झलक नहीं मिलती है। कांग्रेस द्वारा मुख्यतः चार उद्देश्य तय किए गए। प्रथम तो भारत को विदेशी सत्ता से स्वतंत्र करना और आप देखिए भारतीय जनता में राष्ट्रवादी जागृति पैदा करना, और दूसरा भारत को जापान और ब्रिटेन के बीच रण क्षेत्र के रूप में बदलने से बचाना, यानी कि आप देखिए कि भारत बीच में ही पिस रहा है। और तीसरा भारत में सांप्रदायिक सौहार्द स्थापित करना और स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद संसार के सभी देशों में घोषित लोगों के लिए नैतिक और धार्मिक नेतृत्व स्थापित करना। और चौथा इसका था एशिया के सभी औपनिवेशिक देशों की स्वतंत्रता प्राप्ति में सहायता देना और वैश्विक स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय संघ की स्थापना में सहयोग करना, सहयोग देना। और आपको बता दूं कि हमारे आज़ादी के बाद कई सारे देशों की एशिया में भी आज़ादी हुई। और इन उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस प्रस्ताव द्वारा व्यापक अहिंसात्मक कार्य तय कार्यक्रम तय किए गए और इन कार्यक्रमों में पूर्व पूर्ववर्ती असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान प्रयुक्त रणनीतियां भी शामिल थीं। और असहयोग के स्तर पर ब्रिटिश संस्थाओं में शिक्षा प्राप्त कर रहे विद्यार्थियों, सरकारी कर्मचारियों, वकीलों आदि को ब्रिटिश सरकार से संबंध विच्छेद करने और सविनय अवज्ञा के कार्यों में नमक कर और सीमित रूप में लगान न देने, हड़तालें आयोजित करने, स्त्रियों द्वारा मद्य निषेध रैली आयोजित करने आदि का उल्लेख था। और इन प्रस्ताव प्रस्ताव में कहीं भी अराजक कार्यों जैसे गाड़ियां रोकने, हिंसात्मक कार्य करने, समांतर सरकार स्थापित करने, सरकारी विभागों को नुकसान पहुंचाने जैसे कार्यों का जिक्र नहीं किया था। और इस आंदोलन को शहरी, ग्रामीण या फिर आंच, आंचलिक स्तर पर विभिन्न चरणों में चलाने का कार्यक्रम था। विभिन्न आकस्मिक रूप में कांग्रेस के सभी बड़े नेताओं को गिरफ् के गिरफ्तार कर लिए जाने से आंदोलन की योजनाएं अस्त व्यस्त हो गईं। अब नेता ही नहीं रहेगा तो आप देखिए अपने अपने हिसाब से सभी लोग चलेंगे। और एक पूर्व नियोजित एवं संगठित आंदोलन नेतृत्व विचारधारा दोनों स्तर पर बिखर गया और उद्देश्यों के स्तर पर यह सभी भी एक था और अभी भी एक था और यह उद्देश्य था पूर्ण स्वतंत्रता। और आप देखें नेतृत्व में कई कई केंद्र उभरे, जैसे समाजवादी नेताओं जैसे जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी, अरुणा आसफ अली आदि, स्थानीय किसान नेताओं जैसे बलिया में चित्तू पांडे हो गए, जिन्होंने आंदोलन को गतिशीलता प्रदान की। अपने अपने स्तर पर आप देखिए हर किसी ने नेतृत्व प्रदान किया और यहीं से आंदोलन के स्वरूप में परिवर्तन आया। अब अनियंत्रित एवं नेतृत्वहीन जनता का आंदोलन स्वतंत्रता प्राप्त की प्राप्ति की आकांक्षाओं में तीव्र हो गया और अहिंसक गतिविधियों की सीमा लांघकर आंचलिक स्तर पर जनता ने सरकारी उपक्रमों और उन उसके प्रतीक चिन्हों जैसे तार व्यवस्था, संचार साधनों आदि को नष्ट करना प्रारंभ कर दिया। कहीं कहीं पर हिंसात्मक कार्रवाइयां भी हुई और दूरदर्शी नेता नेतृत्व के अभाव में जनता गुमराह हो गई और सतारा, तामलुक, बलिया, मिदनापुर जैसे सुदूर स्थानों पर स्थानीय जनता ने समानांतर सरकारें स्थापित कर ली।
और भारतीय जनता के विद्रोह मूलक गतिविधियों को दबाने के लिए ब्रिटिश सरकार पहले से सतर्क थी। कांग्रेस का दूरदर्शी नेतृत्व इस बात के प्रति आशंकित भी था और सरकार ने 1932 के रक्षा, भारत रक्षा कानून को फिर से लागू कर सक, कर सकती है। और कांग्रेसी नेताओं की आशंका निर, निर्मूल नहीं साबित हुई। शीघ्र ही भारत छोड़ो आंदोलन का दमन कर दिया गया और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर धुरी राष्ट्रों के पराजय से मित्र राष्ट्रों की स्थिति सुदृढ़ हुई और जापान के भारत पर आक्रमण का संकट भी टल गया। और उसके बाद आप देखेंगे इस प्रकार आक्रोशित जनता और गांधी जी के करो या मरो की घोषणाओं के आवेग में प्रारंभ किया गया तीव्र आंदोलन अपने अल्पकालीन उद्देश्यों स्वतंत्रता प्राप्ति में जरूर असफल रहा, किंतु भारतीय राष्ट्रवाद की ऐसी जागृति पैदा कर गया और जिसने अखिल भारतीय स्तर पर विरोध को तीव्र किया। और इस आंदोलन ने जनता के साथ साथ पुलिस और फौज के मन में भी विद्रोह की भावना भर दी और जिसने अंग्रेज, अंग्रेजी सरकार के सबसे मजबूत आधार यानी कि सेना में कीलें ठोक दी, यानी कि हमारे ही लोग आप देखिए सेनाओं में भर्ती थे तो उनके मन में भी आप देखिए विद्रोह की भावना आ गई। और फलस्वरूप नौसेना विद्रोह हुआ। आजाद हिंद फौज के प्रति जनता की भावनाएं जुड़ी। नौसेना विद्रोह 1946 को व्यापक जनसमर्थन भी मिला और ब्रिटिश सरकार को भारतीयों के साथ समझौता करना पड़ा। वेवेल समझौता 1945, कैबिनेट मिशन, कैबिनेट मिशन 1946, इन डेटों को जरूर याद रखिएगा, कई बार क्रम से लगाने के लिए प्रीलिम्स में पूछ लेता है। आदि संधि का स्वरूप तय हुए। कालांतर में इन्हीं संधि आधारों पर संविधान सभा बनी और भारतीय संविधान पर आधारित संप्रभु गणराज्य बना। और यह कहा जा कहा जाता है कि भारत की स्वतंत्रता में इन इस तीव्र असंतोष मूलक जन आंदोलन से ज्यादा युद्ध के कारण उत्पन्न हुई ब्रिटिश आर्थिक नीतियां कारण बनी। इस तथ्य को स्वीकृति नहीं स्वीकृत नहीं किया जा सकता है, क्योंकि अगर आर्थिक विपन्नता ही वास्तविक कारण था तो भारत जैसे अन्य अफ्रीकी उपनिवेशों को क्यों नहीं स्वतंत्रता मिली, आज़ादी मिली। और ये उपनिवेश 1960 के दशक में ही जाकर अंग्रेजी सत्ता से स्वतंत्र हुए, आज़ाद हुए। और इस प्रकार आंदोलन तत्कालिक परिस्थितियों में जिस विश्व युद्ध से ने भयानक भयावह बना दिया था, राजनीतिक चेतना से ओतप्रोत जनता का अपने आक्रोश को मूर्त रूप देने का और ब्रिटिश साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकने की एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया थी। और आप देखिए छोटी छोटी कोशिशें आप लोग करते हैं तो भले ही आप सफल ना हो, लेकिन आगे के लिए आपकी नींव मजबूत होती है, ये तो आप भी जानते होंगे। आंदोलन के तीन चरण, इन्हें भी देख लीजिए, तीन स्टेज। इसमें प्रथम चरण, प्रथम चरण में आंदोलन शहरी क्षेत्रों में केंद्रित था। पटना, दिल्ली, बंबई इत्यादि बड़े शहरों में इसका विशेष प्रभाव था। और कुछ विशेष वर्गों, छात्र, बुद्धिजीवी, उद्योग कर्मी, व्यवसायी और मध्यम वर्ग की इसमें विशेष सक्रियता थी। बहुत बाद में ही सभी सर, सभी सरकारी संस्थाओं यथा डाकघर, रेलवे स्टेशन, बैंक कार्यालय, टेलीफोन इत्यादि को ध्वस्त ध्वंस का केंद्र बनाया गया।
और इन क्षेत्रों में दमन सफलता से किया जा सका क्योंकि प्रशासनिक व्यवस्था यहाँ ज़्यादा चाक चौंद चाक चौबंद थी। आप सभी जानते हैं कि यहाँ डाकघर हो, रेलवे स्टेशन हो, यहाँ सुरक्षा व्यवस्था, उनकी सेना, पुलिस यहाँ ज़्यादा रहती है। तृतीय चरण, माफ करिए, द्वितीय चरण, द्वितीय चरण में आंदोलन शहर से सटे ग्रामीण क्षेत्रों में विस्तारित हुआ, जहाँ छात्रों के नेतृत्व में किसानों ने आंदोलन किया। और असल में शहरी चरणों में अंग्रेजों ने शिक्षण संस्थाओं को बंद कर दिया और दमन के कारण भागे हुए छात्रों ने ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर आंदोलन का व्यापक प्रसार किया। और आंदोलन का चरमोत्कर्ष तामलुक और सतारा, मिदनापुर इत्यादि में दिखा, जहां आप देखेंगे विद्रोहियों ने समानांतर सरकारों की स्थापना की। और इन क्षेत्रों में आवागमन की असुविधा के कारण, संचार साधनों की कमी के कारण दमन की प्रक्रिया बहुत दिक्कत हुई। यहाँ सेना नहीं पहुंच पाई, अंग्रेज आसानी से पहुंच नहीं पाए। मजबूरन अंग्रेजों ने बम बरसा और हवाई प्रहार जैसे हिंसात्मक तरीकों का सहारा लिया, जिससे जनता में हिंसा भड़क उठी और ध्वंसकारी गतिविधियां इसी समय से प्रारंभ होती हैं। अब आप देखिए, जिस तरह से आप लोग आंदोलन को दबाएंगे उसी तरह से वो भी तो, जनता भी तो रिएक्ट करेगी। तृतीय चरण, अब अब तक अंग्रेजों की दमनात्मक कार्रवाई इतनी क्रूर, अनैतिक और अमानवीय हो गई थी कि बचे हुए राष्ट्रवादियों ने भूमिगत होना उचित समझा और सरकार लोगों को इतना डरा देना चाहती थी कि उनके मन में से साम्राज्यवाद विरोधी भावना निकल जाए। आंदोलन से सितंबर के अंत तक दब गया और भूमिगत राष्ट्रवादियों और अच्युत पटवर्धन, अरुणा आसफ अली, लोहिया इत्यादि ने जनता में उत्पन्न राष्ट्रीय चेतना को बरकरार रखने के उद्देश्य से पर्चों के माध्यम से विचारों का प्रचार किया। उषा मेहता ने गुप्त कांग्रेस रेडियो और पूंजीपतियों की भी भूमिका उल्लेखनीय रही। इसमें आंदोलन पर बहस भी होती रहती है। नेता स्तर पर ब्रिटिश सत्ता के प्रति भारतीयों ने भारतीयों में असंतोष तो पहले से ही उठ चुका था, पर जन स्तर पर यह भावना अब विस्फोटक स्थिति में पहुंच गई थी। ऐसे में गांधी जी ने विशेष कदम उठाने का निश्चय किया। हालांकि प्रारंभ दौर में नेहरू इत्यादि सहमत नहीं थे। और आप देखें, गांधी जी ने क्रांतिकारी कगार पर खड़े बेहद पैमाने के असंतोष का इस्तेमाल कर जन असहयोग आधारित हिंसात्मक आंदोलन करना चाहा और भारतीय भारत पर जापानी आक्रमण के संभावित आर्थिक, भौगोलिक और मानव हानि से बचने हेतु पूर्ण स्वराज की प्राप्ति अनिवार्य अनिवार्य है, जो युद्ध काल में ऐसे आंदोलन द्वारा अंग्रेजों पर दबाव डालकर यथासंभव प्राप्त की जा सकती है। नेहरू, आजाद इत्यादि आंदोलन हेतु स्थिति को अनुकूल नहीं मानते थे, जबकि गांधी जी इस तथ्य से सुपरिचित थे कि आंदोलन का स्वरूप अस्थायी और तथा सरकारी दमन का कठोर होगा और साथ ही लोग अपनी मर्जी के बिना मानेंगे नहीं। और तभी तो उन्होंने इस प्रस्ताव को अनुमोदन किया कि नेतृत्व के अभाव में प्रत्येक व्यक्ति अपना नेता स्वयं ही होगा। एक गांधी जी ने भी कहा था।
और स्पष्ट उन्होंने इस प्रकार के आंदोलन द्वारा लोगों के मन में दबी असंतोष की भावना को जन जागरण के रूप में प्रकट करना चाहा। और प्रारंभ में उन्होंने अंग्रेजों को अंतिम समय तक निर्णय करने का मौका दिया और धमकी का सहारा लेते हुए उन्होंने अपने प्रभाव का फायदा उठाकर अपने विचार अंग्रेजों भारत छोड़ो का अनुमोदन 14 जुलाई 1942 की वर्धा बैठक द्वारा कर लिया था। और वैसे कांग्रेस भी क्रिप्स एमरी सहित सभी अंग्रेजों के झूठे व उत्तेजक भाषणों का उपयुक्त उत्तर देना चाहती थी। और 7 अगस्त 1942 को बंबई में कांग्रेस ने इस 14 जुलाई के प्रस्ताव के आधार पर लम, लंबा प्रस्ताव प्रस्तुत किया और जिसमें आंदोलन के उचित कार्यक्रम इत्यादि का स्पष्टीकरण किया गया। और भारतीयों के जन्मसिद्ध अधिकार स्वाधीनता हेतु अहिंसात्मक जन आंदोलन चलाना है और जिसकी कुछ शर्तें जैसे हिंदू मुस्लिम भेद का परित्याग, गैर साम्राज्यवादी अंग्रेजों के प्रति घृणा का त्याग पत्र, कपट व असत्य का परित्याग, व्यक्तिगत स्वतंत्रता की अनुभूति कांग्रेस शक्ति का हस्तांतरण समस्त भारत के लिए चाहती थी और जिसके लिए करो या मरो का नारा दिया गया था। अब बात होती है आंदोलन की विशेषताओं की, इन्हें भी देख लीजिए। आंदोलन के कार्यक्रम की विशेषता थी अधिकतम जनसमूह का योगदान प्राप्त करने हेतु स्थिति के अनुरूप गांधी जी ने अलग अलग कर्तव्य निर्धारित किए। सरकारी कर्मचारियों नौकरी ना छोड़ें, यहाँ देखिए याद रखिएगा, श्रम कर सरकारी कर्मचारियों से क्या कहा गया, नौकरी ना छोड़ें, किंतु कांग्रेस के प्रति अपनी निष्ठा घोषित करें। सैनिक देश देशवासी पर गोली ना चलाएं, हमारे ही जो आप देखिए लोग सेना में भर्ती थे तो वो गोली ना चलाएं। देसी रियासतों में नरेश जन प्रभुसत्ता स्वीकार करें, वहां की जनता स्वयं को भारतीय राष्ट्र का अंग स्वीकार करे। किसान उन जमींदारों को रकम ना दें जो सरकार के साथ देंगे इत्यादि। कार्यक्रम का दूसरा अहम पहलू उसकी हिदायतें थी। किसी निश्चित दिन हड़ताल, 24 घंटे का उपवास व प्रार्थना, बलात् दुकानें बंद ना बलात् दुकानें बंद ना हो, गांव में सभाएं जुलूस निकाले जाएं, समय आने पर ही सरकारी प्रतिष्ठानों के, के व्यक्ति आंदोलन में भाग लें, ये कहा गया इसमें। एक आप देखिए क्रिप्स प्रस्ताव आता है, इसमें क्या रहता है, ये 1942 में ही आता है। तो आप देखेंगे 22 जून 1942 को हिटलर द्वारा सोवियत संघ पर आक्रमण और चर्चिल द्वारा ब्रिटेन सोवियत मैत्री की घोषणा ने युद्ध का स्वरूप परिवर्तित कर दिया। युद्ध के चरित्र में बदलाव को भारत के राष्ट्रीय नेता भी महसूस, जो भी आप देखिए राष्ट्रीय स्तर के नेता थे, गांधी जी हों, पंडित जवाहरलाल नेहरू हों, इस तरह के तमाम नेता कर रहे थे। और अगस्त 1941 में अटलांटिक घोषणा हुई और जिसे ब्रिटेन और अमेरिका ने संयुक्त रूप से जारी किया था। और इसमें कहा गया था कि वे सब कौमों के शासन के रूप में जिसके मातहत वे रहेंगे, स्वयं चुनने के अधिकार का आदर करते हैं और वे देखना चाहते हैं कि उन लोगों का सार्वभौम अधिकार और स्वराज पुनः दिया जाए जिनसे बलपूर्वक उन्हें छीन लिया गया था। और इस घोषणा के बाद भारतीय नेताओं को आशा बंधी, लेकिन 9 सितंबर 1941 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री की एक अन्य घोषणा ने भारतीयों की आशा पर पानी फेर दिया। ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल ने कहा कि यह घोषणा अटलांटिक चार्टर भारत बर्मा जैसी एशियाई उपनिवेशों पर लागू नहीं होती है, यानी कि भारत को आज़ादी नहीं मिलने वाली है। और इसके बावजूद दिसंबर 1941 में कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने अपने बारदौली प्रस्ताव में कहा कि यदि सरकार द्वारा भारत में एक राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की जाती है तो कांग्रेस युद्ध का समर्थन करेगी। और इस बीच ब्रिटेन पर चीन, अमेरिका जैसे देशों का दबाव भी पड़ रहा था। अटलांटिक चार्टर को भारत में भी लागू किया जाए, ये भी कहा जा रहा था। रूजवेल्ट ने इस सभी, इसे सभी पर लागू होने की बात बात की और परिणाम स्वरूप ब्रिटिश सरकार ने भारतीय समस्या भारतीय समस्या के समाधान के लिए 11 मार्च 1942 को एक मिशन भेजने की घोषणा की और जिसके अध्यक्ष कौन थे? स्टेफोर्ड क्रिप्स। और इस कारण इसे क्रिप्स मिशन के नाम से आप लोग जानते हैं। इसमें दो अन्य सदस्य थे, एक तो एक आपके A B A B Alexander, Lord Pethick, ठीक है, लॉरेंस। यह मिशन 22 मार्च 1942 को एक समझौते का मस, मसौदा लेकर भारत आया, जिसमें भारतीयों से कोई समझौता हो सके। और क्रिप्स मिशन ने भारत क्रिप्स मिशन ने भारत में अपने 29 दिन के प्रस्ताव के दौरान विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं से विचार विमर्श करके एक प्रस्ताव पेश किया और जिसके प्रावधान इस तरह थे, युद्ध उपरांत प्रावधान और युद्धकालीन प्रावधान। तो युद्ध युद्ध उपरांत प्रभाव प्रावधान क्या थे उन्हें भी देख लीजिए। इसमें यह प्रावधान था कि युद्ध के बाद एक नए भारतीय संघ की व्यवस्था की जाएगी, जिसमें ब्रिटिश भारत के प्रांत और विभिन्न देशी रियासतों के प्रतिनिधियों को शामिल किया जाएगा और इस संघ को स्वशासित स्वशासित उपनिवेश का पूर्ण दर्जा प्रदान किया जाएगा और इस संघ को आंतरिक और बाहरी नीति के विषय में पूर्ण स्वतंत्रता होगी। यदि वह चाहेगा तो ब्रिटिश सरकार से संबंध विच्छेद भी कर सकेगा, ये कहा गया। युद्ध के बाद ये मिलेगा। युद्ध समाप्त होने के तुरंत बाद भारत का संविधान निर्मित करने के लिए ब्रिटिश भारत के प्रांतों और देशी रियासतों के प्रतिनिधियों की एक संविधान सभा का गठन किया जाएगा। और इस प्रस्ताव में यह भी प्रावधान भी था कि युद्ध की समाप्ति से पूर्व यदि किसी भारतीय संप्रदाय के नेता किसी अन्य व्यवस्था पर असहमत हो तो संविधान सभा की कुछ सदस्यों का चुनाव प्रांतीय विधानसभाओं सभाएं करेंगी, कुछ का समानुपातिक प्रतिनिधि के आधार पर प्रतिनिधित्व के आधार पर किया जाएगा। और इस संविधान द्वारा बनाए गए संविधान को ब्रिटिश सरकार तभी स्वीकार करेगी जब निम्नलिखित शर्तें पूरी होंगी। यदि कोई प्रांत या रियासत नए संविधान को स्वीकार नहीं कर, करती तो उन्हें यह अधिकार होगा कि वे अपने संवैधानिक स्थिति को बनाए रखें, लेकिन ये लेकिन वे यदि बाद में इस संघ में शामिल होना चाहते हैं तो शामिल हो सकेंगे। और यदि कोई प्रांत या रियासत चाहे तो वह अपना अलग संविधान भी बना सकती है। और इसके अलावा एक यह शर्त भी थी कि संविधान की स्वीकृति के बाद संविधान सभा और ब्रिटिश सरकार के बीच एक संधि होगी जिसमें पूर्ण सत्ता हस्तांतरण से उत्पन्न होने वाली समस्याओं का हल होगा। और इसके अलावा संधि में जाति और धार्मिक अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के रक्षार्थ अलग से व्यवस्था की जाएगी। यानी कि आप देखिए आज़ादी की और संविधान, आज़ादी मिलने की और संविधान बनाने की एक तरह से नींव पड़ने लगी यहाँ से।
युद्धकालीन प्रावधान, युद्ध चलने तक यह प्रस्ताव रखा गया कि सत्ता ब्रिटेन के हाथ में रहेगी और भारतीय प्रतिनिधियों का सहयोग सलाहकारी होगा, और कांग्रेस ने क्रिप्स प्रस्ताव को ठुकरा दिया। महात्मा गांधी ने इन्हें दिवालिया Bank के नाम भविष्य के तिथि भुगतान वाला चेक कहा। ये आप देखिए, तो डॉक्टर पट्टाभी सीतारामैया ने अगस्त प्रस्ताव को परिवर्धित संस्करण मात्र कहा। तो ये कथन छोटे छोटे हैं, इन्हें भी याद रखिएगा आप लोग। और कांग्रेस के द्वारा प्रस्ताव की अस्वीकृति के कई कारण थे। इस प्रस्ताव में उपनिवेशिक स्वराज की बात तो थी, लेकिन उनकी कोई समय सीमा नहीं निर्धारित किया गई थी। कांग्रेस देसी रियासतों के शासकों द्वारा संविधान सभा में प्रतिनिधियों के भेजने के खिलाफ भी थे। वह चाहती थी कि वहां की जनता इनको चुने, न कि आप देखें वहां के प्रतिनिधि शामिल हो। कांग्रेस इस, इस प्रस्ताव में ब्रिटिश सरकार की भारतीय क्षेत्रों को तोड़ने की रणनीति को भली भांति समझ चुकी थी। इसके अलावा कांग्रेस वायसराय की नई काउंसिल के गठन में भारतीयों को कोई अधिकार न दिए जाने और संपूर्ण अधिकार वायसराय और ब्रिटिश सरकार में ही निहित होने के प्रावधान का भी विरोध कर रही थी। और आप देखिए, मुस्लिम लीग ने इन प्रस्तावों को इसलिए अस्वीकृत कर दिया क्योंकि इसमें पाकिस्तान की मांग स्वीकार नहीं की गई थी और साथ ही लीग मुसलमानों के लिए एक अलग सब संविधान सभा का निर्माण चाहती थी। फिर आप देखेंगे उसके बाद राजाजी फॉर्मूला आता है, फार्मूला 1944 में। गांधी जी को मई 1944 को जेल से छोड़ दिया जाता है और बाद में सभी कांग्रेसी नेता भी छोड़ दिए जाते हैं। और इस समय तक देश में सांप्रदायिक वैमनस्य अपने चरम पर पहुंच चुका था और गांधी जी ने जेल से छूटने के छूटने के बाद छूटने के बाद आप देखें कांग्रेस और लीग के बीच एकता और सांप्रदायिक सद्भाव बनाने की उद्देश्य से अपना प्रयास शुरू किया। और इसी बीच सी आर राजगोपालाचारी ने एक योजना तैयार की जिसे सी आर योजना के नाम से जाना जाता है और इसमें मुसलमानों की पाकिस्तान की मांग स्वीकार कर ली गई। और इस योजना के प्रमुख बिंदु इस तरह से थे। युद्ध के दौरान लीग को स्वाधीनता की मांग का समर्थन करना चाहिए और संक्रमण काल के दौरान अस्थायी सरकार बनाने में कांग्रेस का सहयोग करना चाहिए। युद्ध के बाद बहुमत के क्षेत्रों का निर्धारण एक आयोग द्वारा होगा, बाद में जनमत द्वारा यह निर्णय लिया जाएगा कि वे अलग राज्य चाहते हैं या नहीं। इस जनमत संग्रह के पहले सभी दलों को अपने विचारों पर समर्थन हासिल करने का अधिकार होगा। जनसंख्या का कोई भी स्थानांतरण ऐच्छिक आधार पर ही होगा और उपयुक्त बातों तभी लागू होंगी जब इंग्लैंड सारी सत्ता भारत को सौंप देगा। गांधी जी ने इसी फॉर्मूले के आधार पर जिन्ना से 4 सितंबर से 17 सितंबर 1944 तक वार्ता की, जिसमें कोई समझौता नहीं हो सका अलग पाकिस्तान को लेकर। जिन्ना का कहना था कि किसी भी जनमत संग्रह के पूर्व ही और अंग्रेजी राज के रहते हुए कांग्रेस पाकिस्तान की मांग स्वीकार कर ले, जिसमें पूरा पंजाब, सिंध, पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत, बलूचिस्तान, बंगाल, असम आदि शामिल हो, बड़ा हिस्सा। इस असफलता के बाद लीग और कांग्रेस के बीच समझौता करने का नया प्रयास शुरू होता है और मई 1945 में कांग्रेस के भूला भाई, भोला भाई या भूला भाई देसाई और मुस्लिम लीग के अली के बीच केंद्र में अस्थायी राष्ट्रीय सरकार बनाने के लिए समझौता हुआ, जिसमें के अनुसार सरकार में 40 प्रतिशत कांग्रेस के 40 प्रतिशत लीग के और 20 प्रतिशत अन्य गुटों के प्रतिनिधि होंगे। और यह प्रस्ताव वायसराय के सामने प्रस्तुत किया गया। तो वायसराय का यह प्रस्ताव लेकर इंग्लैंड गए और बाद में अंग्रेज समझौते के लिए तैयार हुए, लेकिन लीग और कांग्रेस के सदस्यों की संख्या और हिंदू और मुसलमान सदस्यों के भी बराबर होने की बात कही, लेकिन यह योजना असफल हो जाती है। और कलांता में इसी फॉर्मूले के आधार पर भारत का विभाजन किया गया और इस प्रकार राजगोपालाचारी पहले कांग्रेसी नेता थे जिन्होंने पाकिस्तान की मांग का समर्थन किया था। ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आप देखते हैं कि वेवेल योजना आती है और इसमें आप देखेंगे क्या आती है, 1945 की बात है। वेवेल योजना 1945 की बात है। और आप देखेंगे अक्टूबर 1943 में लॉर्ड लिन लेथगो की जगह लॉर्ड वेवेल नए वायसराय बनकर आते हैं। और आप देखेंगे कि लॉर्ड वेवेल ने 21 मार्च 1945 को भारतीय समस्या भारतीय समस्या को हल करने के लिए इंग्लैंड गए और 14 जून 1945 को वे भारत लौटे और उन्होंने एक योजना प्रस्तुत की जो वेवेल योजना के नाम से प्रसिद्ध है। और आप देखेंगे कि इस योजना को प्रस्तुत करने के कई कारण थे। पहली बात, प्रमुख बात थी कि जापान को पराजित करने करने के लिए इंग्लैंड को भारतीय सहयोग की आवश्यकता महसूस हो रही थी और दूसरी तरफ अमेरिका भी यह समझौता समझता था कि जापानियों को पराजित करने के लिए भारतीयों का सहयोग अमूल्य है और इसलिए उसने भी ब्रिटेन पर भारतीय समस्याओं को हल करने का दबाव बनाया। और लॉर्ड वेवेल जो कि स्वयं एक योग्य सेनापति रह चुका था, वो इन परिस्थितियों में सहयोग की आवश्यकता का महत्व समझता था। और एक अहम बात थी कि ब्रिटेन में आम चुनाव भी होने वाले थे, इसलिए कंजर्वेटिव दल के नेता चर्चिल को मजदूर दल को हराने और इस निमित्त निमित्त जनमत को प्रभावित करने के लिए भी ऐसी योजना की जरूरत थी। इस योजना के मुख्य प्रावधान इस तरह से थे। इसमें क्या क्या शामिल था? इस योजना में यह बात कही गई कि ब्रिटिश सरकार का लक्ष्य भारतीय भारत की राजनीतिक समस्या का समाधान उसे स्वशासन की ओर ले जाना है। इस कारण वायसराय की कार्यकारिणी का पुनर्गठन किया जाएगा, जिसमें वायसराय और तथा प्रधान सेनापति को छोड़कर सभी सदस्य भारतीय होंगे। विदेशी मामले केवल सीमांत और कबीलाई क्षेत्रों को छोड़कर भारतीयों के हाथों में होंगे। गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद में सवर्ण हिंदुओं मुसलमानों की संख्या बराबर होगी, ये भी कहा गया। और इसमें यह भी कहा गया कि यह कार्यकारिणी परिषद एक अस्थायी सरकार की भांति रहेगी और वायसराय अपने वीटो का प्रयोग कारण कभी नहीं करेगा। और भारतीय मंत्री का भारत मंत्री का भारतीय शासन पर नियंत्रण तो रहेगा, लेकिन यह भारतीय हित में ही कार्य करेगा। युद्ध की समाप्ति पर भारतीय स्वयं अपना संविधान बनाएंगे और उपयुक्त प्रस्ताव पर विचारा विचारार्थ शिमला में एक सम्मेलन बुलाया गया और जिसे शिमला सम्मेलन के नाम से जानते हैं। 25 जून 1945 की बात है।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और भाग लेने वाली प्रमुख नेता पंडित जवाहरलाल नेहरू, जिन्ना, अबुल कलाम आज़ाद, सरदार पटेल, खान अब्दुल गफ्फार खान, तारा सिंह और इस्माइल सिंह इसमें शामिल थे। इस सम्मेलन में कांग्रेस प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व अबुल कलाम आज़ाद ने किया था। गांधी जी ने सम्मेलन में भाग नहीं लिया और वे शिमला में उपस्थित रहे थे। ठीक है, और अबुल कलाम आज़ाद ने शिमला सम्मेलन की असफलता की को भारत की राजनीतिक इतिहास में एक जल विभाजक की संज्ञा दी थी। और शिमला सम्मेलन में मुस्लिम लीग को वीटो का अधिकार मिला, जिसके तहत यदि मुसलमानों को किसी प्रस्ताव पर आपत्ति है तो ऐसे प्रस्ताव दो तिहाई बहुमत से पारित होने होने पर ही स्वीकार स्वीकार किए जाएंगे। सुरक्षा परिषद में वीटो पावर मिला हुआ है ना पांच देशों को, कि आप देखिए अगर पांच देशों में से कोई भी देश किसी प्रस्ताव के पक्ष में नहीं है तो वो प्रस्ताव पास नहीं होगा, चाहे आप देखिए चार देश उस प्रस्ताव के पक्ष में ही क्यों ना हो। तो इससे आप देखेंगे कि द्वितीय विश्व युद्ध की जो रणनीति रही है, जो स्थिति रही है, उसका क्या प्रभाव भारत पर पड़ा और उस समय क्या क्या घटनाएं हुई, क्या क्या राजनीतिक घटनाएं हुई हमारे देश में, उन पर हम लोग विस्तार से बात कर चुके हैं भारत की। और अब हमें अगली क्लास में बात करनी है भारत की, भारत स्वतंत्रता की ओर 1943 से देखें 1947 तक। तो उसमें हम लोग बात करेंगे और विस्तार से बात करेंगे, अच्छे से बात करेंगे। आप लोग पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए और एक से दो बार इस क्लास को देखिए, निकल जाइएगा आप लोग, समझ में आ जाएगा। और आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT बुक्स ज़रूर पढ़ें, मैं बार बार बोल रहा हूँ इस बात को, ठीक है।